हेलो एवरिवन वेलकम बैक टू आर क्लास आज हमारी हिंदी की क्लास है जिसका टॉपिक है समास कल की क्लास में संधी हो चुकी थी संधी और समास जो आपको समझने वाली चीज़े हैं वो संधी और समास में ही है बाकी जो आपका स्लेबस है उसमें ऐसा कुछ ऐस समझाने ला ऐसा कुछ समझाने लायक नहीं है तो आज है समास जैसे संधी होता है वैसे ही समास भी दो सब्दों का ही खेलोता है बट संधी में हम जो ध्यान देते हैं वो या तो स्वर या फिर व्यंजन या फिर तीसरी चीज होती है बिसर्ग इन चीज़ों से लेकिन समास में क्या होता है केवल शब्द देखे जाते हैं अब अगर इसकी परिभाशा देखी जाए तो दो अथवा दो से अधिक सब्दों से मिलकर बने वे नए शार्थक सब्द सार्थक का मतलब वो सब्द की कुछ मीनिंग होना चाहिए वो अर्थपूर्ण होना चाहिए को समा कहते हैं अर्था जब भी कोई दो शब्द मिलकर एक नए शब्द का निर्मान करें जिसका कोई अर्थ होता है ऐसे नए शब्द को ही समास कहा जाता है और समास विग्रह ठीक इसका उल्टा होता है कि जब कोई शब्द है उसको हम विग्रह मतलब तोड़ दो दो शब्दों होता है उत्तर पद यह आपको धियान रखना है पूर्व पद पहले वाला होता है और बाद वाला होता है उत्तर पद जब हम समास आगे पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पूर्व पद क्या है और उत्तर पद क्या है इसके साथ ही आपको जैसे तत्पुलु समास होता है उसमें आपको कारक चिन भी आपको ध्यान रखने पड़ते हैं कारक चिन करताने कर्म को करण से इसे आप note down कर सकते हैं हाँ पे है नहीं संप्रदान के लिए अपाधान से से या अलग होने संभंध का के की अधिकरण में पे पर यह आपको याद रखना है सारे करताने कर्म को करण से संप्रदान के लिए अपाधान से अलग होने संभंध काके की अधिकरण में पे पर अब जैसे यहाँ पे एक शब्द दी हवा है घुड सवार तो घुड सवार को हम ऐसे भी कर सकते हैं कि घुड़े का सवार जो घुड़े को सवार या फिर इसे ऐसे भी कर सकते हैं घुड़े पर सवार दोनों इसका समास जो है समास विग्रत दोनों तरीके से हो सकता है गोड़े का सवार या फिर गोड़े पर सवार तो गोड़ा क्या हो जाता इसमें पूर्व पद हो जाता है जबकि सवार इसमें है उत्तर पद यानि बादवाला पद अब अगर समास को देखा जाए तो इसमें कितने प्रकार के समास होते हैं च्छे प्रकार के और सबसे ज़्यादा confusion होता है बहुबरिये समास में, कई जगा में दीगु समास भी होता है, बहुबरिये होता है, कर्म ध्यारे भी होगा, उसमें बहुबरिये भी होगा, तो इस तरीके के समास जो होते हैं, वो सबसे ज़्यादा confusion होते हैं, वो मैं आपको प्रधान होता है ततपुरुष कर्मधारे और दिगू इन तीनों समास में उत्तर पद यानि बादवाला पद प्रधान होता है इसके अलावा द्वन्द समास जो होता है इसमें दोनों पद प्रधान होता है दोनों की इंपोर्टेंस बराबर होती है जो द्वन्द समास होता ह फिर आता आपका बहुब्रिय समास तो बहुब्रिय समास क्या होता इसमें दोनों पत प्रधान होते हैं यानि कि कोई भी पत प्रधान नहीं होता बलकि इसमें कोई तीसरा ही अर्थ निकल रहा होता जो की प्रधान होता वो मैं आपको बताऊंगी कैसे वो तीसरा अर्थ निकलता है तो आपको याद रखना अव्योई भाव में पूरुपत केवल किसमें प्रधान है अव्योई भाव में तत्पुरुष, कर्मधारे और दीगु समास में आपका उत्तर प्रधान होता है द्वंद में आपके दोनों प्रधान होता है जबकि बहु भुरिया में क्या होता है कोई भी प्रधान नहीं होता है दोनों प्रधान होता है तीसरा अर्थ निकल रहा होता है जो प्रधान होता है अब अगर अभ्यवी भाव समास की आपको वैसे भी definition याद नहीं रखनी है definition आप पे लिखने के लिए नहीं आएगी आपको ऐसे key points याद रखने है कि अगर किसी में जैसे आगिया अनु आगिया प्रती आगिया तो इसमें किस तरीके का समास होगा वो चीज़े आपको धिहान रखनी है अगर अव्य भाव समास देखा जाए तो इसका पूरुपत प्रधान होता है साथ में अव्य होता है ये होता है अव्य ये main point है अब अव्य क्या होता है अव्य ऐसे शब्द होते हैं जिन पे link यानि gender कारक, काल, समय आदी का कोई प्रभाव नहीं पड़ता मतलब वो किसी भी link में अगर strill link में बात की जाए तो भी वो वैसे होंगे पूर link में भी वो वैसे होंगे अगर भूत काल में भी वो वैसे होंगे वर्तमान में भी वैसे होंगे तो उनमे कोई फरक नहीं परता, ऐसे सब्द कहलाते हैं अवे, अब अगर अवेविभाव समास की अगर पहचान करने तो कैसा होता है, तो इनका पहला जो सब्द होता है, पहला पद होता है, उसमें या तो अनू आता है, आ आता है, प्रती आता है, भर आता है, यथा यावत हर, इस तरीके के शब्द अव्यभाव समास में आते हैं, अब हम इसके उधारन दे सकते हैं, सबसे ज़्यादा common जो पूछा जाता है, प्रती दिन में कौन सा समास है तो प्रती प्लस दिन इसे हम प्रतेक दिन भी बोल सकते हैं प्रतेक दिन जहांबे प्रतेक क्या है आपका पूरुपत है और इसके साथ ही ये क्या है एक अव्या है तो ये आपको समझ में आ गया कि इसमें कौन सा समास हो क्या है जैसे है आजन् दिविश्यद और पहला पद और बात का पद देखे तो आ, आ मैंने आपको बताया था किस में आता है, अभी आपको बताया लिस्ट में, आ आता है आपका, आव यही भाओ समास में, इसी तरीके से आप समझ सकते हो कि कैसे आपको आइडेंटिफाई करना है कि कौन सा बाता है अब तत्पुरु समास जो होता है इसमें होता है उत्तर पद प्रदान यानि बाद वाला पद प्रदान होता है अब इसको अगर पहचाना जाए तो इसको कैसे पहचाना जाता है इसमें आते हैं बीच में कारकचिन कारकचिन होगे जैसे का के की से द्वारा ये सब में पेपर ये सब क्या आते हैं ततपुर्ष समास में आते हैं अब जैसे राज कुमार में कुशन आगिया राज कुमार में कौन सा समास है तो हमें राज कुमार का समास विक्रा करना पड़ेगा राजा का कुमार यानि कि राजा का पुत्र इसे राज पुत्र भी बोल सकते हैं तो का इस रचनाकार रचना को करने वाला इससे आपको समझ में आ गया है कि ये तत्पुरुष समास है अब देखिए तत्पुरुष समास को भी चेंज किया जाता है बिभक्तिया फिर कारक चिन्नों के अनुसार अलग लग इसके छैवेद होते हैं सबसे पहले होता है इसका कर्म पुरुष होगा कर्म तत्पुरुष आप पे कर्म तत्पुरुष नहीं आता अभी तक तो नहीं पूछा जाता एक्जाम में बट इन कस अगर आपके पास option में भी ततपुरुष के भेद होगे हैं तो वह आपको पता होने चाहिए अगर level थोड़ा सा बढ़के आया तो अब है गगन चुमी, गगन चुमी का मतलब गगन को चुमने वाला, तो को आ गया, तो कौन सा तत्प्रूश हो गया, कर्म मैंने आपको अब उपर बताया था, कर्ताने कर्म को, कर्म में कौन सा आ गया, को, जेब कतरा, जेब को कतरने वाला, तो ये भी कर्म तत्प्रूश से होते एक अलग होने के संदर में होता है और एक होता से जहां पे द्वारा इसके द्वारा जिसे हम विद भी बोल सकते हैं इंगलिश में से या द्वारा आप दिखे इसमें जो करन कारक में तो क्या आएगा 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 कि द्वारा के संदर में आएगा अब यहाँ पर आपके पास उधारण है करुणा पूर्ण तो करुणा से पूर्ण करुणा से भरावा है मतलब तो इसमें कौन सा हो गया आपका करण ततपुरुष फिर है सूर रचित तो सूर मतलब सूरदास जी द्वारा रचित तो सूरदास द्वारा रचित इसमें भी क्या हो गया करन फिर है आपका भैयाकुल तो भैयाकुल मतलब भैसे आकुल भैसे जो उसकी द्वारा डर आवा है भैसे आकुल इसमें भी आपका होगया करन ततप्रोश अब है संप्रदान, उसमें होता है आपका संप्रदान के लिए तो अब अगर आप इसको देखेंगे प्रियोग शाला, प्रियोग शाला में होता है प्रियोग के लिए शाला, जो प्रियोग करने के लिए जो घर बनाया जाता है उसे बोलते प्रियोग शाला तो यहाँ पे के लिए दिख रहा है तो इसका मतलब यह हो गया आपका संप्रदान तत्पुरुष डाग गाड़ी, डाग के लिए गाड़ी, तो संप्रदान तत्पुरुष अगर संप्रदान तत्पुरुष नहीं आता है, सिंपल तत्पुरुष आता है option में तो आपको ततपुरुष में ही उसको select करना क्योंकि वो right answer होगा तो आपको ये सारी चीजे ध्यान रखनी है इसनान घर, इसनान के लिए घर संप्रदान के बाद आता है अपादान ततपुरुष अपादान में भी से आता है अपादान से अलग होने पर अब जब उधारान देखेंगे तो समझ में आ जाएगा धन हीन, धन से हीन, आया से है आपने उपर भी से पढ़ा था लेकिन यहाँ पर क्या ओर रहा है धन से हीन है मतलब धन से वो अलग हो चुका है पथ भरष्ट, पथ से भरष्ट यानि कि पथ अलग चीजा और वो पथ से रास्ता भटक चुका है अपने पथ से तो पथ भरष्ट पाप मुक्त, पाप से वो मुक्त हो चुका है तो यह कौन सा हो गया आपका आपका अपादान ततप्रुष अब है संबंद ततप्रुष तो संबंद में होता है कि दो चीजों का संबंद होता है तो इसमें आता है का, के, की ये तीनों चीज़े आती हैं आपकी संबंद ततप्रुष में अब है राजा अग्या यानि राजा की आग्या की आपको दिग्या संबंद हो गया, शिवाले, शिवकाले, शिवका घर, काप को दिग गया, तो ये भी संबंद हो गया, राजपुत्र, राजा का पुत्र, तो ये भी आपका संबंद तत्पुरुशो चुका है, अब है अधिकरण, अधिकरण में होता आपका या तो में, पे, पर, ये तीनों में उत्तम में आ गया तो अधिकरन हो गया शोक मगन शोक में मगन तो इसमें भी अधिकरन आपका अधिकरन तत्पुरुष समास हो चुका है अब है कर्मिधारे समाथ तो कर्मिधारे समास क्या होता है इस समास में भी आपका इसमें आपका जो होता है उत्तरप्रत प्रधान ह उत्ततपुरुष में भी उत्तरपद ही प्रधान था लेकिन इसको उस पहचानना कैसे इसमें क्या होता है कि जो उत्तरपद और आपका पूरुपद होता है उन दोनों के बीच जो रिलेशन होता है वो विशेशन और विशेश्यका होता है यानि कि वो एक दूसरे की करमदाब का समझद होता है करमधार को समझने का तुheid है करमधार्यम आपको आ ढा कर्मधारे मैशनने यह यह उसे हम कोरदू सिहाँ है करमधार्यमधा है। चरन तो इस तरीके से आपको कि कमल जो चरन है वो किस के समाने कमल के यानि इसकी विशेष्टा बता रहे है चरन की विशेष्टा को किस तरीके से बताई जा रही है कि कमल के समान है महादेव महान है जो देव अब एक चीज है कि महादेव ये है जो महादेव ये बहुब्रिय क्योंकि महादेव हम भगवान शिवजी के लिए भी बोलते हैं और महान है जो देव जो देवों में महान है वो तो महादेव है तो अभी मैं आपको बहुपरिया का भी बताऊंगी कि उसमें अंतर कैसे देखना है और most common answer कौन सा होता है जब आपके पास जैसे आप देखो लंबोदर अगर मैं आपको बोलू लंबोदर तो लंबोदर का समास विक्रे होता है लंबा है उदर जिसका तो जिसका यह है जिसका यह किसमें आता है मैंने आपको बताया कि आता है कर्मधारे में लेकिन इसका आंसर हम हमेशा लंबोदर हम किसी और चीज के लिए किस के लिए यूज करते हैं हम गणिश भगवान जी के लिए करते हैं यानि अलग अर्थ जिसका निकल जाए उसमें हम हमेशा बहुब्रिया चूस करेंगे वो ही आंसर सही माना जाता है अब जैसे महादेव में होने को अगर इसमें कर्मधारे भी हो सकता है सिंपल है लेकिन अगर option में महादेव में बहुब्रिया भी आए तो आप बहुब्रिया ही चूस करोगे क्योंकि महादेव भगवान शिप जी के लिए कहा जाता जब भी तीसर अर्थ निकल जाए तो वो बहुब्रिया हो जाता है अभी जब बहुब्रिया पड़ोगे तो आपको exactly समझ में आ जाएगा अब है दिगू समास अगर दिगू समास की बात की जाए तो सबसे easy जो समास होता है जिसको पैचाना वो होता है दिगू क्योंकि जहाँ पे आपको संख्याएं दिग जाए वहाँ पे हो जाता है आपका दिगू समास जिसके पूर्व पद में क्या होती है संख्याएं होती है यह संख्या वाचक विशेशन होता है तो वहाँ पे वो होता है दिगू आप जैसे बात की जाए त्री लोग त्री लोग रहे बनता हो जातर ऐसी बनता है साथ सिंदों का समू तो यह हो गया आपका दिगू तो आपको क्या करना हर समास का एक-एक उधारन आपको अच्छे से याद करके जाना है ताकि वहाँ पर एक्जाम में आए तो आप अंडरस्टाइनिंग आपकी इतनी बन जाए कि आप उसे इसली कर पाओ अब है द्वंद समास अब द्वंद समास अगर हम बात करें तो द्वंद समास में क्या होता दोनों पद प्रधान होते हैं द्वंद समास में इसको आप कैसे याद करोगे कि द्वंद समास के बीच में आता है योजक चिन यह ऐसा आता है यह जो है डंडा आत होता है कि जो युजरली साइंस बैक्ग्राउंड से होते हैं अभी जिसने पहले पहले जो पढ़ रहा होगा बहुत ज्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है दुगु और द्वंद में तो द्वी में आपको संख्या दिख रही है द्वी जहां पर संख्या दिखेगी वहां पर यह मतला एक दूसरे के याद भी हो सकते हैं हर कंडिशन में विप्रीत नहीं होते जैसे माता और पिता माता पिता यह सारे आपके क्या हो गए द्वंद समाज जहां पर आपको ऐसा चिन दिख गया आप यह याद कर सकते हैं अब दो तो इसली याद हो जाते से द्वंद हो इसमें बीच में आता है डंडा दिख हो गया इसमें आती है संख्याएं अब बेवभाव में मैंने आपको बताया था कि ऐसे सब्द आएंगे शुरू में आ आ आ गिया प्रति आ गिया जिन में जो अव्य सब्द होते हैं तीछरे यह हो गया उसके बाद मैंने आपको धारे होता है लेकिन कर्मधारे और बहुबरी में कनफ्यूजन होता है वो आपको याद रखना है द्वंद हो चुका है आपका अब आता है बहुबरिया बहुबरिया एक्जेक्ट कर्मधारे के ही समान होता है बट इसमें क्या होता है इसमें कोई तीसरा अर्थ निकल जात ओसंसाफ लिए जब तो ॏऔर लेकिन दोगते मिल कंट है tuh नहीं पहुम्वुन घरति होँदी नीजी को हो गये चौलड़ी अब चौलड़ी के अगर बात की जाए तो चौलड़ी चार लड़िया चार आपको दिख रहा है तो चार यानि कि दिगू समास होना चाहिए था लेकिन चौलड़ी बोला जाता है माला को चार है लड़िया जिसमें इसे कहा जाता है माला इसके इसाब से इ तूकिया अनन हो जाता है। कई बार परिशा में ऐसे शब्रशमे दिये जाते हैं.. जो दो समाज दिखाते हैं.. जैसे हो गया नील कंठ अब नील कंठ अगर आपको question में दिया जाता है अगर आपको समास विग्रह करके दिया जाता है कि नीला है कंठ जो ऐसा अगर आता है तो नीला है कंठ जो में तो कर्मधारे ही होगा लेकिन अगर पूछा जाता है नीला है कंठ जिसका तो जिसका कंठ तो आपको अगर समास विग्रह करके दिया जा रहा है तब तो इजी है लेकिन अगर आपको पूछा जाता है कि नील कंठ में आपको समास बताना है तो आप हमेशा बहुब्रिया ही चूज करोगे सीम जैसे दशानन है यहां पर दशानन होता है दस आननों का समू यानि दस सिरो का समू तो हो गया है दिगू समास लेकिन और दशानन है दस है आनन जिसके तो वो किसके आनन होते हैं दस बहुब्रिया समास रावन के होते हैं अगर कोशन ऐसा पूछा जाता है दस आननों का सम मों में कौन सा समास है तब तो दीगू समास ही लिखेंगे दस है आनन जिसके बहुबरिया समास ही लिखेंगे और केवल शब्द दिया जाता है दशानन में कौन सा समास है तो दशानन में हमेशा बहुबरिया ही समास होगा यहां पर आप देखेंगे कि ऐसी स्तिती में ध्यान अगर समास विग्रह दिया गया है तो ग्यात करें किस समास के नियमों का पालन कर रहा है समास विग्रह में तो आपको समास के नियम देखने है लेकिन केवल शब्द दिया गया है और पूछा गया है किसमें कौन सा समास है तो आपको हमेशा जैसे यहां पे है दशानन केवल शब्द दिया है तो आपको हमेशा बहुबरिय समास चूस करना है ये आपको याद रखना है क्योंकि दशानन में दिगो और बहुबरिय समास दोने है पर ऐसे इस्तिती में आपका उत्तर बहुबरिय समास ही होना चाहिए क्योंकि बहुब्रिय समास को समी समासों में सर्वस्ट्रेश्ट माना गया है यह आपको चीज धियान डखनी है confusion हमेशा बहुब्रिय ही करता है और exam में जादा तर इसलिए इसी को पूछा जाता है तो आज आपके जो यह समास की class थी वो आपके complete हो चुकी है आप आप लोगों के जो understanding है समास से related वो हो चुकी होगी बस आपको एक-एक उधारन हर समास का याद करके जाना है तो फिर मिलते हैं किसी अगली वीडियो में नए topic के साथ तब तक के लिए bye bye take care good luck for your exam